तो अगर आपको भी लगता है कि हमारी टिक्की बाज़ार जैसी नहीं बनती है, जो हम कहीं भी बाहर जाके खाते हैं उतनी कुरकुरी टिक्की नहीं बनती है, मज़ा नहीं आता है, तो चलिए आज सारी प्रॉब्लम्स का मैं आपके हल करने वाली हूँ। हम बनाने वाले हैं आलू टिक्की, वो भी टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तो यहाँ मैंने सीधा ही आलू बॉईल कर लिए हैं, मैंने लिए हैं सात आलू और इनको ये जो ग्रेटर होता है ना कद्दूकस, इसके बड़े हिस्से से मैं कद्दूकस कर लूँगी। आलू थोड़े मैंने ठंडे कर लिए हैं तो ग्रेट करने में इजी रहता है। हमने आलू को ओवर बॉईल नहीं करा है, क्योंकि अगर आप ओवर बॉईल कर दोगे तो वो बिल्कुल क्रश सा पेस्ट बन जाएगा। हमें बिल्कुल पानी वाले आलू नहीं चाहिए, हमें सूखे सूखे आलू चाहिए। तो आप देख सकते हो इस तरह से मैं सारे आलू, इस तरह का टुकड़ा भी देखिए बिल्कुल नहीं रहना चाहिए अंदर। तो इस तरह से मैंने सारे आलू क्रश कर लिए हैं, ग्रेट कर लिए हैं। तो मैं थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ, आप अपने स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लीजिए। और मैं यहाँ डाल रही हूँ कॉर्नफ्लोर, जो कि है इसका मेन इंग्रेडिएंट। कुछ लोग इसको ब्रेड के साथ भी, ब्रेड क्रम्स के साथ भी बनाते हैं, पर आज हम प्रॉपर टिक्की बना रहे हैं जैसे बाज़ार वाले जो भाई होते हैं टिक्की वाले वो बनाते हैं। तो यहाँ पाँच चम्मच मैंने कॉर्नफ्लोर के लिए हैं, धनिया डाल लिया है कटा हुआ, बारीक कटा हुआ, और साथ में ना थोड़ा सा तेल डाल लिया है। तो इससे क्या होगा कि हमें डो लगाने में आसानी होगी और डो है जो बहुत चिपचिपा नहीं बनेगा। वैसे भी मैंने आपको बताया है टिप नंबर वन, हमने इसको बहुत ओवर बॉयल आलूओं को नहीं करा है, ना ही बिल्कुल कच्चे रखा है। और उसके बाद हमने कॉर्नफ्लोर डाल लिया है और इसको हमने मैश नहीं करा आलू को, हमने सीधा कद्दूकस से कद्दूकस इसको किया है, हमने कसा है आलूओं को बड़े वाले पार्ट से। तो ये देखिए इसका हम एक स्मूथ सा डो लगा लेंगे और बहुत ही कंफर्टेबली डो लग रहा है। और अगर आपको बहुत पतला लग रहा है तो आप कॉर्नफ्लोर थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं। तो आपके पास जो भी अवेलेबिलिटी है, अगर आप ब्रेड क्रम्स के साथ बनाना चाहते हैं या फ्रेश ब्रेड के साथ बनाना चाहते हैं तो वो भी बना सकते हैं। बट ये बिल्कुल बाज़ार जैसी अगर आपने टिक्की बनानी है तो आप हमारी वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिए और एंड तक वीडियो को ज़रूर देखिए। टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ सिखा रही हूँ टिक्की। यहाँ ऑयल थोड़ा सा और डाल लिया है, बिल्कुल देखिए स्मूथ सा डो जैसे हम आटा लगाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही हम आटा लगा रहे हैं आलू का। और नेक्स्ट एक और टिप आने वाली है इसके लिए, तो बने रहिए मेरी वीडियो में एंड तक। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं ना करा है तो प्लीज़ कर दीजिए। इसको मैं रख रही हूँ पंद्रह बीस मिनट के लिए फ्रिज में ठंडा होने के लिए। तो ये देखिए ठंडा होके सेट हो गया है।
अब मेन काम है इसकी प्रेपरेशन, जो कि स्टफिंग इसकी हम बना रहे हैं। ऑयल लिया है थोड़ा सा और साथ में हींग डाल दी है मैंने इसमें। आलू है ना जो वो डाइजेशन में अच्छा रहता है, अगर आप हींग डाल दोगे और आलू और हींग का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। नेक्स्ट चीज़ जो कि आलू के साथ बिल्कुल अच्छे से जाती है वो है हमारा जीरा। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ जीरा। बहुत ही यमी वाली स्टफिंग बनाएंगे हम। तो इस तरह से ये देखिए आप जीरा भून लेंगे और साथ में मैंने थोड़े से सौंफ के दाने डाल दिए हैं। बहुत झंझट वाला हम काम नहीं कर रहे हैं। उधर मैंने चने की दाल बॉईल करके रख ली है। चना दाल को थोड़ी देर भिगो के मैंने चार से पाँच घंटे भिगो के बॉईल कर लिया है। ये है बारीक कटा हुआ अदरक, बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इनको अच्छे से हम सौटे कर लेंगे। इसमें बहुत यमी वाला फ्लेवर जो अदरक है और हरी मिर्च देती है। अगर आप हरी मिर्च को स्किप करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। तो अब इसमें हम डाल देंगे, नमक डाला है मैंने, लाल मिर्च पाउडर डाली है, आप अपने स्वाद के अनुसार सब कुछ डाल सकते हैं। गरम मसाला डाला है, आप यहाँ सिर्फ धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं। और साथ में मैंने डाली है हल्दी थोड़ी सी, उसको अच्छा सा एक कलर देने के लिए दाल को, क्योंकि दाल मैंने सिर्फ नमक डाल के बॉईल करके रखी हुई है ठंडी करने के लिए। अब इसमें मैं सारी दाल डाल दूंगी और इसको पानी सुखाने तक हम पका लेंगे। इसको पकाना नहीं है, बस हमें इसको सुखाना है। ये ऑलरेडी पकी हुई है दाल। तो आपने क्या मेरी और भी वीडियोस देखी हैं तो ज़रूर देखिएगा। पिज़्ज़े की, मोज़रेला चीज़ की, सब चीज़ों की वीडियो हमारे चैनल पर है। हर तरह का मज़ेदार पार्टी स्नैक या फिर हो मीठा, तो आप प्लेलिस्ट में जाके आप वीडियो कोई भी ढूंढ सकते हैं। नवरात्रि आ रही है तो फेस्टिवल के रिलेटेड, सब तरह के फेस्टिवल्स के रिलेटेड, दिवाली के रिलेटेड सब तरह की वीडियोस हमारे चैनल पर अवेलेबल हैं। तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को मोटिवेट करिए और मोटिवेशन आपके कमेंट से मुझे आएगी, लाइक से आएगी, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए वीडियोस को। तो यहाँ मैंने बारीक कटा हुआ धनिया भी डाल दिया है और ये जब बिल्कुल सूख जाएगा तो हम इसको बिल्कुल ठंडा होने के लिए रख देंगे, क्योंकि गरम-गरम हम स्टफिंग नहीं भरेंगे। इससे क्या होगा, आपका हाथ भी जल जाएगा और आलू जो सॉफ्ट हो जाएगा। सब कुछ ठंडा होने रख दिया है। तो इधर हम दही तैयार कर लेते हैं। दही हम ऐसे ही नहीं यूज़ करेंगे, इसकी भी एक ट्रिक ट्रिक है। जी हाँ, ये है हमारा मेन इंग्रेडिएंट। दो चम्मच मैंने लिए हैं पाउडर्ड शुगर यानी पिसी हुई चीनी, और साथ में काला नमक जा रहा है इसमें, जो कि दही के फ्लेवर को इन्हेंस कर देता है। थोड़ा सा हमने सफ़ेद नमक डाला है, आप चाहें तो इसको थोड़ी सी पतली कर सकते हैं। बहुत पतला दही इसमें अच्छा नहीं लगता है। और इसको अच्छे से मथ लेते हैं।
इसमें चाहे तो आप हैंड विस्कर चला दीजिए, चाहे आप इसमें इलेक्ट्रिकल बीटर मार दीजिए। तो बस इसको भी हम फ्रिज में डाल देंगे। इधर हमारा जो डो है आलू का बैटर वो तैयार हो गया है। देखिए कितना अच्छा बिल्कुल हाथ में भी नहीं चिपक रहा है। तो सारे आलू को हम पोर्शंस में डिवाइड कर लेंगे। आपको जितनी बड़ी टिक्की रखनी है ना, आप उतना रख लीजिए। यकीन मानिए इन टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ आपकी आलू टिक्की बनेगी बिल्कुल बाज़ार जैसी क्रंची। तो आपको जैसी पसंद है, आप कम क्रंची पसंद करते हैं कम रखिए, ज़्यादा करते हैं ज़्यादा रखिए। बिल्कुल मार्केट जैसी बट बहुत ही कम रेट्स पे आपकी बन जाएगी। जैसे मर्ज़ी परोसिए इसको, दही या चने के साथ खाइए, जैसे मर्ज़ी खाइए। तो it's all up to you, but बहुत ही अच्छी डिलीशियस रेसिपी बनती है। हमारे चैनल पे जितनी भी आपको रेसिपीज़ मिलेंगी, कोई भी रेसिपी आप ये नहीं बोल सकते हो कि बिल्कुल अच्छे से हमने बनाई और बनी नहीं, जैसा हम दिखा रहे हैं वैसा बिल्कुल बनता है। थोड़ा सा इसको मैं रोल कर रही हूँ इसमें को कॉर्नफ्लोर में, और हाथ में मैंने हल्का सा ऑयल लगा लिया है। तो ये देखिए इस तरह से हम थोड़ा सा कटोरी टाइप इसको बना लेंगे। तो आप हाथ से चाहे भरिए, चाहे आप स्पून से भर लीजिए। तो इस तरह से ये देखिए मैंने लिया है डो, उसका बैटर स्टफिंग। तो इसको बस हल्के हल्के हाथों से उठाते रहिए और बस इसको हम बंद कर देंगे इस तरह से, बिल्कुल बाहर स्टफिंग नहीं निकलनी चाहिए। तो ये देखिए ये बन गई है और थोड़ा सा आप इसमें रोल कर दीजिए कॉर्नफ्लोर में। ये आपकी मर्ज़ी है, आप कॉर्नफ्लोर में रोल करना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं। आप घी का, तेल का हाथ भी लगा सकते हैं इसको। तो मैं और तरीके से भी आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए इस तरह से मैंने ऑयल घी लगाया हाथ पे और इसको एक कटोरी की शेप फिर से दे ली है हमने। और अगर आप चाहते हैं बिल्कुल येलोइश सा कलर ना आए तो आप दाल में भी स्किप कर सकते हैं हल्दी डालना। तो ये इसमें स्पून से इसकी स्टफिंग कर रही हूँ। ये आप पे है कि आप किस तरह से आप इसकी स्टफिंग करना चाहते हैं। तो ये देखिए फिर से डाला और इसको धीरे धीरे साइड से प्रेस करते हुए ऊपर को ले जाएंगे। तो आलू जो सेंटर से ऊपर से हम थोड़ा सा मोटा रखेंगे ताकि इसको बंद किया जा सके। ये देखिए इस तरह से भी कॉर्नफ्लोर के बिना भी हमारी टिक्की बन जाती है मज़ेदार। ऊपर थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर स्प्रेड कर लिया है मैंने और इसको रखेंगे फ्रिज में 15 से 20 मिनट के लिए सेट होने के लिए, या आप इसको फ्रीज़र में भी लगा सकते हैं, जब आप बनाना चाहें तो आप बना सकते हैं। तो चलिए हम बनाते हैं अभी टिक्की। तो एक मैंने बड़ा पैन ले लिया है। जो टिक्की वाला पैन होता है ना वो सेंटर से डीप होता है, बट हमारे पास ऐसा नहीं है, तो मैं सिंपल पैन में ही इसको बना रही हूँ। थोड़ा सा ब्रॉड है जो।
इसमें मैंने ले लिया है थोड़ा सा ऑलिव ऑयल, आप देसी घी में भी बना सकते हो, आप ऑयल में भी बना सकते हो। तो ये टिक्की मैं छोड़ रही हूँ, इसमें थोड़ी सी अभी मोटी छोड़ रही हूँ, बाद में हम इसको प्रेस करेंगे। जैसे जैसे जितनी कुरकुरी आप करना चाहते हो इसको प्रेस करके उतनी देर आप पकाइए। बहुत ही शैलो फ्राइंग कर रही हूँ, आप डीप फ्राई इसको कर सकते हो, आपको जैसी अच्छी लगती है, पर थोड़ा सा कम आंच पे ही मैं इसको बना रही हूँ। ये मेरा पैन बड़ा है तो मैंने पाँच टिक्कियाँ छोड़ दी हैं, सिम पे कर दिया है। तो थोड़ा सा ऑयल को जैसे ही हिलाएंगे तो साइड से भी जो टिक्की है हमारी वो पक जाएगी। बट ये थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग होता है। आपने देखा होगा टिक्की वाले भैया के पास हमें काफ़ी देर खड़े रहना पड़ता है तो टिक्की की बारी आती है। अगर आप सुपर क्रंची सी टिक्की चाहते हैं तो थोड़ी वेट करिए और मज़े से इसको खाइए। ये देखिए कितना सुपर्ब सा कलर आ रहा है। इससे मैं थोड़ा सा प्रेस कर दूंगी, इसकी चौड़ाई बढ़ जाएगी और फटेगी नहीं। देखिए टिक्की हमारी बिल्कुल कहीं से फटी नहीं है, टूटी नहीं है। सबसे बड़ा इसका जो एडवांटेज है इस तरह से टिक्की बनाने का, बहुत ही ये देखिए सुपर गोल्डन कलर आ रहा है इसमें। तो इस तरह से आप जैसी भी टिक्की आप बनाना चाहते हैं तो बनाइए और प्रेस कर लीजिए, और इसको कर, करारा आप करना चाहते हैं तो कर लीजिए। मुझे ऐसी पसंद है तो मैंने ऐसी निकाल ली है। इसको और फ्लैटन करके थोड़ी देर और पकाइए तो ये और कुरकुरी हो जाएगी। तो चलिए प्लेटिंग कर लेते हैं। मैं काट के दिखा रही हूँ आपको टिक्की। बा आप जैसा आपकी फैमिली को पसंद है, आप और क्रंची करनी है क्रंची करिए। ये देखिए दाल की स्टफिंग कितनी इक्वल इवन आई है इसमें, यमी सी लुक दे रही हैं। और अब हम करते हैं इसकी असेंबलिंग। ये है हमारा वही मीठे वाला ट्रिक्स वाला दही। तो आप जितना दही पसंद करते हैं डाल लीजिए। मेरे पास इमली की चटनी बनी हुई है, रेसिपी मेरे चैनल पर है, लिंक मैं इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी अगर आपको चाहिए तो। ये भी साथ में ज़रूर बनाइए, इमली की चटनी के साथ ही मज़ा आता है। मैंने एक ग्रीन चटनी जो कि इंस्टेंट वाली जो हमने प्री मिक्स बना के रखा हुआ है, उसको थोड़ी देर पहले पानी में भिगो के रख दिया था पाउडर को, वो रेसिपी भी मेरे चैनल पर है, वो डाली थोड़ी सी। आप अनार के दाने भी डाल सकते हो, मेरे पास आज अनार अवेलेबल नहीं था। थोड़ा सा मैंने चाट मसाला डाल दिया है, आपकी मर्ज़ी है आप डालना चाहते हैं या नहीं। नमक मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं आप, जो आपको अच्छा लगे आप डाल सकते हो। थोड़ा सा बीट रूट कद्दूकस किया हुआ है वो डाल दिया है, यानी चुकंदर और मूली बहुत टेस्टी लगती है इस पर, मूली डाल दी है। तो अब बस ये प्लेटिंग के लिए तैयार है। मेरे पास थी टूटी फ्रूटी, अनार के दाने मेरे पास नहीं थे तो मैंने नहीं डाले। अनार बहुत अच्छा जाता है, किशमिश बहुत अच्छी जाती है इसके साथ। तो ये लीजिए तैयार है हमारी कुरकुरी क्रंची टिक्की। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा, कमेंट करिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को। Thank you so much for watching, stay blessed.